हेलो दोस्तों आज के वीडियों में हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार आप डब सेंपो और गुलाब जल की मदद से आप अपने बालों को खुबसूरत बना सकते हैं और बालों से जुड़ी हर समस्या को दूर कर सकते हैं लंबे वा घनेवाल व्यक्तित्व और खुबसूरती को बढ़ाने में मदद करते हैं बाल लंबे हो तो तरह तरह के हेरिस्टैल बनाना आसान होता है लेकिन कुछ लोग अपने बालों की दिमी ग्रोफ से लेकर परिसान रहते हैं इस परिसानी में कई बार वो बाल बढ़ाने के लिए गलत सेंपू का चैन कर लेते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में हम जहीं बताएंगे किस प्रकार आपको सई सेंपू का यूज करना है और देगी अपने बालों से जुड़ी समस्यां को दूर कर सकते हैं आपके बाल अगर जढ़ जढ़ का छोटे हो रहे हैं तो इस स देखिए इसमें एक पूरा पाउच हम डब सेंपू का ले लेंगे तो मैं इसको काट लेता हम अच्छी तरीके से अब इसमें एक पहले साफ कटोरी ले लेंगे अब इसमें एक हम ऐसा क्लिंजर तयार करेंगे जो हमारे बालों में चुपी गंदगी को साफ करेगा और हमार अब करसे हिए इसे करना क्या है कि हमें इसमें गुलाब जल एड़ करना आप डोने के लिए आइडा लेकिन हम गुलाब जल का प्रेयोग दिया के लिए भी करिसकते हैं। सबसक्करेश के बालों में schupeges ke अपने से रोपता है और बालों में छुपी किटाणूं को दूर करता है तो देगे इतनी मात्रा में हम गुलाब जल ले लेंगे तो जब आप जिस प्रकार आप सेंपू करते हैं सबसे पहले इसको गुलाब जल को और सेंपू को मिक्स कर लेंगे इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आपको अपने बालों को दोना है जिस प्रकार आप सेंपू से अपने बालों को दोते हैं तो जैसे इस प्रकार आप अपने हातों पर इसको लेके अपने बालों के ऊपर अच्छे से आपको मसाज करनी है और बालों की जड जेड़ है, स्केल्प है, उस पर पपड़ी है, खुजली है, जलन है, उसको भी दूर कर देगा, तो दोस्तों यह नुसका काभी सरल सनुसका है, आपके लिए मैंने आपको बताया कि आपको ड़ सेंपूल लेना है, और इसमें बुलातल एड़ करके, आपको अपने बालों को अच्छी तरीके से वास कर लेना है, और फिर आपको अपने बालों को सुखा लेना है, तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, छोटासा वीडियो था, और आपके बालों के लिए काफी उपयोगी है, तो दोस्तों चलते हैं, फिर आपसे अगले वीडियो मलाकत करेंगे अगर आपको जो वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को जहां से यादा सेयर कर दीजिए अपने दोस्तों और इस्तेदारों के पास तो चलते हैं बाई बाई